खास तोर पर हम फोकस करेंगे path way education के लिए Australia के लिए path way education के कई नέे options आये हैं अब आज हम जानेंगे कि जनी students ने 2021 में Australia के लिए यह 21 के जो pass out हैं यह 22 के pass out हैं यह 23 के pass out हैं क्या pathway program के जरिये वो eligible हैं और उस्टेलिया के लिए जो तेई पास आउट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक और मौका है कि वो इंडिया में रहते हुए ही उस्टेलिया की युनिवेस्टी में अड्मिशन लेने के बाद आउनलाइन अपनी एजुगशन शुरू कर सकते हैं और जिससे उनका वीजा क सक्सेस रेट काफी जादा माना जा रहा है और अगर अगर उनको वीजा नहीं मिलता तो सारी फीस जो उनकी वापस आएगी भले ही उन्होंने छे महीने की पढ़ाई इंडिया में उस्टेलिया की युनिवेस्टी से कर ली हो लेकिन उनकी सारी फीस वापस आएगी और इसक जौब भी प्रवाइड होएगी तो ये तमाम पॉइंट्स पे हम डिस्कुस करेंगे हमारे साथ मैं वीना गोल मजूद है और USA की जो स्टूडंट्स हैं USA का चैनल भी हमारा साथ है USA की जो स्टूडंट्स हैं उनके लिए भी कई आप्शन आज के दिन में बन रही हैं तो USA से वाले स्टूडंस भी लाइव कॉल कर सकते हैं 9216234209 मैं हम सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा सबसे पहले तो वो मुझे ऑनलाइन आप्शन बताइए आप जो 21 पास आउट भी डॉप्ट कर सके 22 पास आउट भी 23 पास आउट भी क्या जो पाथवे है जैसे आपने बत आपको थोड़ा सब्डेड देती हूं कि यह कुछ बच्चे हैं जो कि कोई financial problem is Australia में जैसे जीटी चाहिए नहीं clear होती या उसकी वज़े से gap आजाता हमने देखा जैसे पीछे 22 पास आउट स्टूडेंट्स की file एक एक साल agencies के पास पढ़ी रही universities ने clear नहीं किया उसकी वज अच्छा जो है Australia जाने का ही चाहावान है तो फिर वो क्या करें फिर उसको pathway option लेना पड़ेगा जिसमें कि वो one year या six month जो भी pathway इंडिया से जो हम pathway करा रहे हैं तो उसका जो है कि six month at least उसको इंडिया में पढ़ना पड़ेगा fees मान लीजिए 10-11 लाख रुपे अगर Australia में है six month की depend करता है कितनी fees है क्योंकि on and average 32-35,000 डॉलर one year की fees होती है गर उसका half करें तो आपके 16-17,000 डॉलर आपकी minimum fees आती है 10 लाख के around आपकी बनेगी बनेगी 9-10 लाख रुपे तो वो जो इंडिया में बच्चे पढ़ रहे हैं उनको 6-7 लाख रुपे, 6 लाख रुपे, depend करता कोर्स पे, वो fees पढ़ती है, online study है, same university के same professors या lecturers उनको कराते हैं, same वो ही university है, उनहीं के पढ़ाने वाले हैं और जितना margin time ये students उनका ले सकते हैं, और अगर visa नहीं लगता तो वो fees refundable है तो ये एक बहुत अच्छी option है, जिसमें कि student apply कर सकता है, लेकिन अब जैसे कल मैंने आपको बताया था, कि अगर total arts का बच्चा है, जिसके subjects बिलकुल अच्छे नहीं है, minimum four main subjects हम मांगते हैं, या commerce का बच्चा हो, non medical का हो, ऐसे students हो, फिर हमें इंडिया में कोई दिक्कत नही है, second option हमारे पास है, Singapore की है, आपने जो पूछा कि उनको दो से तीन साल के gap से कोई matter नहीं करता है, लेकिन अगर उचार-पांच साल का gap है, Singapore को visa देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर हमें Australia में दिक्कत आएगी, तो हम वही profile लेते हैं, जैसे याँ एक साल का gap ले रह या मलेशिया में पढ़के, then next to second year, they will be in Australia, तो ये एक अच्छा pathway बनता है, लेकिन हम कहते हैं बच्चे को, Singapore के लिए में IELTS नहीं ही चाहिए होता है, लेकिन Australia के लिए, Australia आने के लिए बच्चे को IELTS चाहिए, जो कि 6.5 requirement, depend करती है, कि कौनसी उनिवर्स्टी में बच्चा कि बच्चो पहे जा रहा है, क्या ुइनिवर्स्टी के उफलेटरा है, मान लीजिए लाटर उब यूणिवर्स्टी है तो लाटर टरोप कि हैए, जेमस को कि है, तो गीकन है तो इकैन के आएगी, उस DAY। इस तीनचा नाम तो अभी गिनवा दिये, उसके बाद कर्टन है, है न, आट तस सी उनिवस्टी हैं जिनके ये कैंपस हैं, और जो स्टूडेंट जो है पाथवे प्रोग्राम ले सकता है, बिल्कुल ठीक है, और अगर हम पास्ट की बात करें, तो कितना सक्सेस स्टूडेंट को मिला है, कितने स्टूडेंट पाथवे को अडॉप्ट करके उसे लिए गए हैं? वो भी वहां 2nd year में पहुँच गया, इवन हमें नहीं पहले पता होता था इस पाथवे प्रोग्राम का, हमने तो बच्चों को सिंगापूर भेजा था, वहां से जब बच्चे मूव करने लगे था हमें पता चला था, यह बहुत साल पुरानी बात है, लेकिन बच्चों न तो वहां से 2nd semester में जब लेके ट्रांसफर और वहां से हमें कॉल किया, अस्ट्रेलिया से, ना हमें अस्ट्रेलिया, तो यहां से जब कॉल आया बच्चों का, देन वी केम तू नो, कि दिस वेरी गुड पाथवे, देन सिंगापूर वालों ने हमें बुलाया, बन वीक कि व साथ, जो इंडिया में students हैं, और ऑस्टेलिया में जिन्होंने degree करनी है, यहां डिपलोमा करना है, अगर इंडिया से उन्होंने जाना है, तो इंडिया में जो online education की option है, वो कितनी है, अगर कोई पंजाब में है, तो यहां से परक नहीं पड़ता है, लेकिन यहां कि वो यु करते हैं, हां बच्चा जब GTE के documents उसके त्यार हो रहे हैं, उसका gap, अब 23 वाला बच्चा मान लो, अब 24 July तक maximum नहीं करेगा, तो उसका gap हो जाएगा, even 24 July के लिए भी वो gap justification मांगेंगे, तो उन बच्चों के लिए बड़ी अच्छी option है, कि जो अपने gap को त्यार कर रहे है मिन्स किसी भी साब से कोई university में admission लिया तो ठीक है, तो this is one of the best option जिन्होंने नहीं लिया है, तो same university का एक semester यहां पे करके, second semester के लिए जाएंगे, तो financial आप देखे, 4-5 लाक रुपे अपना बचा लेते हैं, अपने घर में बैठके पढ़ रहे हैं, और तब तक उनकी IELTS भी तियार हो जागा, IELTS PT वो तियार कर सकते हैं, वो course के हमारे कोई requirement नहीं है, और financial documents जब तक इन्होंने 3 months old fund करने हैं, तब तक यह अपनी online education लेके, एक तो इनका gap cover हो गया, जी, second जो है, इन्होंने अपनी IELTS की तियारी कर ली, IELTS PT, जो TOEFL जो भी करने हैं, third जो financial documents को 3 months old च बस्ते ही बंद हो जाते हैं, तो this is very good option. जो admission का process अभी शुरू कर सकते हैं? अभी वो तो last date चल रही है, एक दो दिन में बस date खतम होने वाली, online वाली, अच्छा, online की date भी खतम होने वाली है, जुलाई के लिए, वो एक semester का जो पूरा time देना पड़ता है, university के साब से, वो फिर मुश्किल हो जाएगा, हाँ, अगर बच्चों के funds ready है, अगर दो में साड़े पांच बैंड है, या GT clear नहीं होई है, because I am in Melbourne right now, तो हमारी बहुत सारे इंस्टिचूट से, बहुत सारे government इंस्टिचूट जिनकी bachelor degrees हैं, उनसे बात होई है, अगर मान लेजे, नर्सिंग के कुछ बच्चे हैं, जिनकी GT clear नहीं of a letter दे सकते हैं, विदिन 24 hours, government institutions and government universities and उनका GTB within week हम clear करा देंगे और FAP के लिए वो अपलाई कर सकते हैं, 6 bank not less than 5.5 bank, चाहे वो non-medical का बच्च हो, चाहे commerce का बच्च हो, चाहे medical का बच्च हो, तो we do have all the options, thank you so much, बच्चों को हम लोग information share कर पारे हैं, thank you so much, thank you, thank you, झाहे सकते हैं, thank you